हेलो गाईज, वेलकम डूटेगी असर यूटिब चैनल और गाईज, बहुत टाइम से हम यहाँ पर फिलिपकार्ट के स्मार्टफोन सेल का वेट कर रहे थे फाइनली फिलिपकार्ट वाले को लगा किया यार अब सेल का टाइम आ चुका है और उन्होंने अपना एक नया सेल अनाउंस कर दिया जिसका नाम है फिलिपकार्ट बिग चौपिंग डेस सेल बहुत ही धमाकेदार आपको यहाँ पर जो स्मार्टफोन पर डिल्स देखने को मिलेगी कुछ बेकार स्मार्टफोन भी है तो आज की स्टुडिय में मैं अच्छे स्मार्टफोन से आपको जोके ग्रैब कर लेना चाहिए कौन कौन से स्मार्टफोन से आपको बच करेना चाहिए गलती नहीं करना चाहिए सारी डील्स के रिकार्डिंग आप लोगो सारी नौलेज देने वाला हूँ तो सभी बात पर कर देने एक वीडियो को लाइक की वीडियो का लेकर टार्गेट रेक्ट हम दो हजार लेक्स का एक होप का पर आप कर दोगे सो गाइस चीन वीडियो स्टार्ट करते हैं सब्सक्राइब बात कर लेता है यहाँ पर सेल डेट के बारे में तो 19 मार्च से लेगे 22 मार्च के बीच में यहाँ पर फ्लिप कार्ड का स्मार्टफोन सेल रहने वाला है और बैंक ओफर के अगर हम बात करें तो इतना कुछ खास नहीं है SBI के करेट कार्ड पर जो आपको 10% का instant discount मिलेगा वो भी अगर आप EMI transaction करते हो तो बहुत ही बेकार सा discount है वैसे अगर आपके पास card वागरा है जो card कर सकते हो EMI वागरा करने वाले हो तब आपको 10% का instant discount देखने को मिलेगा चलिए अब मैं लाइन से सारे smartphone बताऊंगा और एक-एक specs वागरा बताते नहीं बैटोंगा आदे घंटे की वीडियो बन जाएगी तो सीधा बोलेंगे कौन से phone लेना चीए क्यों लेना चीए और कौन से phone नहीं लेना चीए क्यों नहीं लेना चीए चलिए सबसे परहा smartphone है IQ3 37,000 रुपीज में आपको देखने को मिल रहा है तो वो price point पर इससे better device मुझे जो है Realme X50 Pro लगता है क्योंके वहाँ पर आपको 5G मी मिल रहा है और इससे better specs आपको देखने को मिलते है लेकिन यहाँ पर आपको exchange और prepaid वगरा करते हो तो 5000 पर तक आपको off देखने को मिलेगा तो वो सारी चीज़ा का मिला के जो आपको 32-33,000 तक यह मिलता है तो आप देख लेना जब offer चालोगा उसके बाद में जैसा यह discount वगरा exchange में अगर मिल रहा है 55,000 का discount तब आप यह smartphone को देख सकते हो काफी powerful smartphone है नेक्स है यहाँ पर Realme 5 Pro 12,000 पर में इसका base rent आपको directly मिल रहा है बट आज की डेट में मैं आपको recommend नहीं करूँगा क्योंकि अल्डेडी जो Realme 6 है 13,000 पर में आपको available है इससे better है 90 Hz का display है 30 Watt की fast charging का support है 64 Megapixel का quad camera का setup है तो Realme 5 Pro आज की डेट में skip कर दो 12,000 में मत लेना 13,000 में Realme 6 के साथ में जो है अब जा सकते हो नेक्स है यहाँ पर Samsung S9 22,000 पर में मतलब इतना drop 464 और विरियन डिकने को मिल रहा है लेकिन आज की डेट में seriously लेने लाइक नहीं है क्योंकि already S20, S20+, अगर आच चुक है S9 काफी पुराना smartphone हो चुक है अच्छा smartphone है लेकिन पुराना लेकिन मतलब नहीं अब 90Hz, 120Hz का जमान है तो S9 12,000 पर में आज की डेट में बत लेना नेक्स है यहाँ पर Vivo Z1 Pro 12,000 पर में अच्छा smartphone है लेकिन Realme 6 by 13,000 में इतने बड़िया स्पेसिफिकेशन परवाइड कराता है तो Z1 Pro भी उसके सामने थोड़ा फीका लगता है क्योंकि Z1 Pro जो है पंच होल एक लौट था आप बुल सकते हो बहुती काम smartphone थे जो के दे रहा था अब 13,000 में पंच होल के साथ में 90Hz आपको Realme 6 प्रवाइड करा रहे 30W की जो आपको Fast Charging का सपोर्ट भी देखने को मिल जाते है अब वो नीच है तो Redmi Note 9 Pro भी आपको 13,000 में मिल जाता है जो कि आपको 5020 MS की बैटरी वगर आप प्रवाइड कराते है तो Z1 Pro आज की रेट में स्किप कर दो Redmi Note 9 Pro या Realme 6 के साथ में आप जा सकते हो 13,000 में वो दोनों बैटर स्मार्टफोन है एस कंपेड टू Vivo Z1 Pro से नेक्स ही यहाँ पर Samsung A50 13,000 में मैं बुलूँगा ठीक ठाक दील है देखना है देख सकते हो लेकिन अगर आप Samsung के डाइहाट फेन हो M30S इससे बैटर डिवाइस है तो वह आप देख सकते हो 6000 एमेश की बैटरी है इससे स्लाइटली बैटर प्रोसेसर देखने को मिल जाता है कैमराज इससे बैटर देखने को मिलते है तो वह आप चेक आउट करो M30S Samsung लवार हो तो यही price point पर मिलेगा वैसे अगर आपको A50 पे दिल बहुत जादा आ चुक है तो आप आप देख सकते हो 13000 में ठीक ठाक डिवाइस है लिकिन थोड़ा पुराना हो चुक है Next है यहाँ पर Realme 5 8000 पर मिल रहा है 8000 में भी मैं आपको फोन को recommend नहीं करूँगा ठीक ठाक डिवाइस है इतना कुछ खास नहीं है Next है यहाँ पर Vivo Z1X 664 वाला variant सिर्फ आपको 14000 में मिल रहा है मतलब आपको बताएगा 16000 लेकिन जैसे ही आप card से पहले ही payment करते हो कोई भी card हो चाहे तो आपका डाइकली 14000 पर बताएगा 14000 पर में amazing device है क्योंकि AMOLED डिस्प्ले मिल रहा है 48MP का IMX582 का sensor है 32MP का selfie camera outstanding है in display fingerprint scanner है 22.5W की fast charging का support है excellent design है Z1X 14000 पर में value for money device है definitely आप check out कर सकते हो Next है यहाँ पर Realme X2 15000 बता रहा है लेकिन यह आपका 17000 में रहेगा 2000 exchange का कटा के बता रहा है इसे मैं directly बता दिया इसमें कुछ discount वगरा नहीं है लेकिन still 17000 पर में भी यह value for money है क्या AMOLED डिस्प्ले आपर मिलता है glass body है, Google Glass 5 के साथ में in display fingerprint scanner है 30W की fast charging का support है 64MP का caught camera का setup है तो अगर आपको Realme 6 Pro या Redmi Note 9 Pro Max वगरा पसंद है लेकिन आप AMOLED के fan हो यहां पर Vivo U10 8000 पर में देखने को मिल रहा है और 8000 में मैं बोलूँगा ठीक device है क्योंकि Snapdragon 665 देखने को मिल जाता है 5000 image की battery है 18W की fast charging का support है तो 8000 का एक्दम सा tight budget है और आपको इसा बड़ा screen वाला बड़ी battery वाला smartphone यह वी वो चाहूंगा कि 12000, 13000, 14000 वाले variant की तरफ मत जाओ 464 जो 10,000 पर मिल रहा है वो सबसे बड़ी अडिले तो Note 7 Pro अगर आज की डेट में भी अगर आपको purchase करना है तो 6GB अगर है कि जरुट निये 12-13,000 खरचा आज की डेट में मत करना 10,000 वाला variant मिल जाते है 464 तो वहां जा सकते हो IMX 686 का sensor मिल जाते है 675 का आपको processor मिल जाते है अगर आपको देखने को मिल जाते है तो 10,000 Note 7 Pro के लिए ठीक है 10,000 के उपर Note 7 Pro के लिए आज की डेट में बिल्कुल भी अपने पैसे को वेस मत करना नेक्स सेंसंग S9 Plus 28,000 में स्किप कर दो इससे फार बेटर आप्शन आपको देखने को मिल जाते है नेक्स से आइफोन 10S 64GB 53,000 डुपीस का है यार आपकर अपल लवर हो तब देख सकते हो अतरवाइस मुझे अपल वेस्ट आफ बनी लगता है नेक्स से यहाँ पर Lenovo K10 Plus 8,000 डुपी में स्किप कर दो Lenovo की डिवाइस आज की डिवाइस में सीरियसली बताओ मत लो कुछ अपडेट वगरा का भी धान नी रखते है और जो सर्वीस वगरा हो भी इतनी कुछ कास इंडिया में नहीं है नेक्स से आईफोन 7 25,000 में इतना पुराना 3-4 साल पुराना स्मार्टफोन आज की डिवाइस में बिल्कुल भी पैसो को बरबाद मत करना 25,000 में इससे फार बेटर आप्शन आपका इंडोइट में मिल जाएंगे आईफोन 7 को भी आप स्किप कर सकते हो नेक्स है रेडमी की फ्लैक्षिप सिरीज K20 और K20 प्रो दोनों भी मैं आज की डिवाइस में आपको रेकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि 20,000 में K20 लेने साथ आप रियल में X2 ले सकते हो Poco X2 ले सकते हो Redmi Note 9 Pro Max ले सकते हो सिरीज़ में आपको Poco Selfie गेमरा मिलता है Otherwise इससे far better option अबेलेवल है इससे कम price point पे है जबकि K20 Pro की बात करें तो 24,000 पे में decent price point में बोलूँगा लेकिन अब थोड़ा पुराना हो चुका है चाइना में भी कुछी दिनों में बंद हो चुका है या होने वाल है तो इसका price point और drop हो जाएगा तो अभी फिलाल के लिए K20 Pro को भी मैं बोलूँगा अभी hold पे रखो और drop होता है 22,000 में मिलता है तब देख सकते हो वसे 24,000 में आज की rate में मैं recommend नहीं करता हूँ Next है यहाँ पर Motorola One Vision 13,000 में skip कर दो इतना कुछ खास नहीं है Mi A3 12,000 में skip कर दो HD display आज की rate में 12,000 में acceptable नहीं है Next है यहाँ पर Realme XT 15,000 में देख सकते हो अच्छा device है पूरा smartphone XT X2 आपका सेम ही है 20W का 30W हो चुका है और जो camera में थोड़ा selfie camera में फरक देखने को मिल रहा है Otherwise processor में भी थोड़ा हलका difference है लेकिन 15,000 में का tight budget है AMOLED वाला smartphone चेक एक all-rounder smartphone के साथ में है Then definitely आप XT को देख सकते हैं AMOLED और glass body के लिए Next है यहाँ पर Honor 9X 13,000 में बिलकुल भी गलती मत करना Kirin 710 processor 13,000 में बिलकुल भी recommended नहीं है 13,000 का budget है या तो Redmi Note 9 Pro ले लो या तो Realme 6 इससे better deal आपको 13,000 में आज की डेट में नहीं मिलेगी Next flip card की सबसे best deal यह सबसे best discount आप बोल सकते हो OPPO Reno 10X Zoom यह आपका जो है variant 6GB वाला जो आपको है मतब अब प्राइस पॉंट जो लगपां 36-35,000 रपे के असपास है लेकिन offer में जो आपको 25,000 रपे मतब 12,000 रपे का flat discount मिल जाएगा अगर आप कोई भी card से payment करते हो तो तो 25,000 में मैं बोलूँगा Definitely लेने like delay क्योंकि Snapdragon 855 है Wook charging का support है 10X Hybrid Zoom का support देखने को मिल जाते है और दिखने में phone काफी बड़ी है अगर आपको बजट है और आपको एक अच्छा कासा smart phone चीए modern looks bezel-less display के साथ में definitely जो ये discount का फाइदा आप उठा सकते हो 855 काफी powerful chipset है definitely आप open ano 10X Zoom के साथ में जा सकते हो अगर आपको ये phone पसंद आता है तो next याँ रेड्मी 8A अगर आप रेड्मी के फैन हो बड़ी बैटरी टाइप सी फास्ट चाजिंग अगरा का support चीए बड़े डिस्पले के साथ में ठीक है decent device आप बोल सकते हो अगर रेड्मी के फैन हो तो next है याँ आपर Moto G8 Plus 12000 पे में skip कर दो next है Realme X 15000 पे में आपको देखने को मिल रहा है तो मैं बोलूँगा 15000 पे में AMOLED डिस्पले चीए तो आप XT के साथ में जाओ सिर्फ अगर आपको bezel-less डिस्पले AMOLED डिस्पले के साथ में चीए एस वेलेस पॉप अप सेल्फी कैमरा चीए तब आप X को देख सकते हो अधरवाइस X से बेटर XT है 15000 की रेंज में AMOLED स्मार्टफोन अगर आप देखते हो तो next है यहां पर ASUS MAX M2 7000 पे में स्किप कर दो प्रो वाला नहीं है सिर्फ MAX M2 है और इतना कुछ खास नहीं है इस नेक्स है यहां पर आइफोन 7 प्लस 32 GB वाला वेरियंट जो है 33,000 डुपीज में मिल रहा है भाई कोई पागा लेगा आज की डेट में जो 32 GB वाला मतब स्मार्टफोन लेगा वो भी 33,000 रुपर देखे स्मार्टफोन है और पुरी दुनिया ने फेक दिये सिर्फ इंडिया में आले आप लाके बेच रहे तो आप समझ सकते हो हम इंडियां के भी दिमाग है तो भाई कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है कुछ इतना खास डिवाइस नहीं है नेक्स है अबर पिक्सल 3 है 27,000 रुपर में वेस्ट रॉफ बनी है आज की रहे में पर्चेस मत करना इस से फार बेटर जो आपको Realme X2 Pro देखने को मिल जाता है नेक्स है एसूस का जो है 6Z 24,000 रुपर में आपको सिर्फ देखने को मिल है 24,000 रुपर में आप ले सकते हो क्योंकि snapdragon 855 है कैमरा काफी जबता सिखने को मिल जाते है और एक और चीज़ आपको बता दू कि जो बैक कैमरा जो है वही आपका फ्रेंट भी बन जाता है तो अगर आपका सेलफी है व्लॉगिंग करते हो टिक टॉक पर वीडियो बनाते है नेक्स यहाँ पर रियल में एक्स्टू प्रो यह आपको बेसिकली डिस्काउंट वगरा नहीं मिल रहा है अगर डिसकाउंट चेज़ एक्सचेंज वगरा पर 4000 रुपे का आफ मिल रहा है बीना डिसकाउंट के भी जो है 30,000 वाला वेरियंट जो है 8128 वाला आइधिंग वो वैल्यू फर मनी है स्टैब डेगन 855 प्लस आपको जो 50 वाट की फास चल्जिंग का सपोर्ड मिल जाता है 90 हर्ट के अमलेट डिस्पले है तो कुल मिला के फ्लैक्शिव स्मार्टफोन 30,000 के बजट में चीए तो रियल में एक्स्टू प्रो से बेटर स्मार्टफोन स्किप कर दो आप आइफोन 8 को 37,000 रुपे पागा लेगा है कौन लेगा इतना महिंगा मतलब सबर्दस्ती का था हाइफोन को अगें स्किप कर दो और ट्वेंटी जो है 22,000 रुपे में काफी पाउरफुल स्मार्टफोन है काफी अच्छी बैटरी है और मतलब फास चर्ज कि एतना कुछ खास डिवाइस नहीं है नेक्स यहां पर लेनोव जेट 6 प्रो 25,000 रुपे में स्किप कर दो इसके मैंने बताया लेनोव का स्मार्टफोन में 25,000 रुपे दालना बेवकूफी है नेक्स यहां पर जियोनी F9 प्लस 6,000 रुपे में स्किप कर दो यूए 3,800 माइक्रोमेक्स एंट 12 स्किप भारत 5 प्रो स्किप माइक्रोमेक्स इंफिनिटिव स्किप और आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़ बता दू माइक्रोमेक्स लावा कारबन और जो इनके भाई है आई टेल वगरा यह सारे स्मार्टफोन गलती से भी मत लेना चाहिवा आ आज की डिट में भाई वीव वाले हो या इसको बन कर दो या तो प्राइस कम कर दो 20,000 रुपे में बिलकुल भी वात नहीं काफी पुरान आउच्छुका है नेक्स है वीव एस वन 18,000 रुपे का है भाई जो है जैडवन एक्स इसकी तरह ही दिखने में सेम है लेकिन उसे बेटर स्वेक्स के साथ में जो आपको 14,000 रुपे मिल रहा है तो 18,000 रुप यहां पर पैसे को बरबाद करेंगे पता नहीं क्यों यह लोग सेल पर लाते है बट एस वन को भी आप स्किप कर सकते हो सेम डिवाइस डिजाइन अच्छा लगता है तो आप वीव जैडवन एक परचेद नहीं करना चाहिए 15,000 पे का मिल रहा है यह अगर आपको पोको का अच्छा लगता है पोको का जो पोको लॉंचर वगरा पोको के टीम में आपको बने रहना है तो पोको एक्सटू ले लो 16,000 पे में से फार बेटर डिले हां प्रोसेसर में अगें स्नैप डेकन 845 आपका 730G से बेटर है बट उसको छोड़ के आपको पोको एक्सटू में हरे एक स्पेसिफिकेशन आपको पोको एफवन से बेटर देखने को मिल रहा है तो पोको के फैन हो तो एक्सटू के साथ में जौब पोको एफवन आज कि जड़ में मतलेना काफी पूराना हो चुक मिला कि यह सारे स्मार्टफोन ते जो कि आपको फ्लिपकार्ट के बिग शॉपिंग डे सेल में दिखने को मिल रहे हैं क्योंकि 19 सेल एक 22 मार्च के बीच में रहने वाल है मैंने बिलकुल दिल से ऑनेस्टी के साथ में आपको पता दिया कौन से फोन अच्छ है कौन से फोन घटी है जादा तरह आप फोन देखोगे तो मैंने स्किप करने को बोला क्योंकि बिलकुल भी वर्त निया कंपणी को जो इसा है कि यार बिकरे निया चलो सेल में डाल दो डिसकाउंट में तो आपको अपने पैसों को बरबाद नहीं करना है डिसकाउंट लगा के भी तो कुछ पैसा पे करोगे न तो वो भी आपको यहाँ पर अपनी सेविंग्स को अपने पास ही रखना और जो जो फोन में रेक चैनल को सब्सक्राइब कर देना किसी वीडियो में चुब तक के लिए थैंक यू